हेलो बच्चा party, a very very warm welcome on Science Adda247। आज की क्लास में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, क्या भाई क्या बताने वाली हूँ कि आप सब 30 आउट ऑफ 30 कैसे लाने वाले हैं अपने अपने प्रैक्टिकल के एग्जाम्स में, क्योंकि थ्योरी की तो तैयारी चल ही रही है, लेकिन हम लोग अपने एक दो मार्क्स भी क्यों डिडक्ट होने दें भाई प्रैक्टिकल एग्जाम्स में, है ना। वही है कि मतलब हर एक मार्क्स मैटर करता है भाई, हर एक एक मार्क्स से ही आपके परसेंटेज बनते हैं, तो प्रैक्टिकल मार्क्स में भी हम क्यों लॉस्ट होने दें। आप लोग कैसे गेन कर सकते हो 30 आउट ऑफ 30 मार्क्स, ये आप लोगों को मैं बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि आपके जो भी प्रैक्टिकल एग्जाम्स हैं वो कि, कितने मार्क्स का क्या क्या डिपेंड करता है, यानी कि आप सभी को पता होना चाहिए कि डिस्ट्रीब्यूशन क्या है मार्क्स का। पहली बात तो ये है कि आपके पाँच मार्क्स, आपके पाँच मार्क्स किसके हैं? पाँच मार्क्स में भाई एक मेजर एक्सपेरिमेंट होगा, है ना। पूरे साल एक्सपेरिमेंट करें ना आपने, तो उसमें से एक मेजर एक्सपेरिमेंट होगा, उसके पाँच नंबर है जो आपको शीट में लिखना पड़ेगा प्रॉपर, उसकी <coughs> वो करनी पड़ेगी कि आपने क्या देखा, क्या ऑब्जर्वेशन करा, सब कुछ लिखना पड़ेगा। और एक माइनर एक्सपेरिमेंट होता है वो फोर मार्क्स का आएगा। स्लाइड प्रेजेंटेशन अगर आपने किया होगा तो, वरना तो मुझे पता है इधर उधर से तुम सब लोग करवा लेते हो। स्लाइड प्रेजेंटेशन के भी मार्क्स होते हैं, कितने मार्क्स का भाई? फाइव मार्क्स का होता है। स्पॉटिंग करना बायोलॉजी में आता है ना, अलग अलग स्पेसिमेंट्स रख देते हैं, आपको भेजा जाएगा, जाओ भाई देख कर आओ, पहचान कराओ कौन सा स्पेसिमेन है, उसका बायोलॉजिकल नेम क्या है, उसका मार्किंग है सेवन मार्क्स का, ठीक है। प्रैक्टिकल रिकॉर्ड है ना, आप लोग जो प्रैक्टिकल फाइल बनाने वाले हो सुंदर सुंदर सा, जिसमें हमने सारे एक्सपेरिमेंट लिखे हैं, सारे ऑब्जर्वेशन लिखे हैं, सारे डायग्राम्स बनाए हैं, वो कितने मार्क्स का है? वो फोर मार्क्स का है, ठीक है। और इन्वेस्टिगेशन प्रोजेक्ट्स, जो पूरे साल भर प्रोजेक्ट्स करवाते हैं ना, वो उनका पूरे साल भर का रिकॉर्ड्स होता है कि आपने टाइम पे कंप्लीट किया है कि नहीं किया है, वो सारी चीज़ें कितनी आ जाती हैं, पाँच मार्क्स ही होती हैं, उसका भी एंड में क्या होता है, वाइवा होता है। तो ये आपकी टोटल thirty out of thirty marks कैसे अलॉट करे जाते हैं ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद अब मार्क्स किन चीज़ों पे डिपेंड करेंगे आपके 30 आउट ऑफ 30 मार्क्स मैं बताने वाली हूँ कि इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आप ये कर लो तो आपको 30 में से 30 मार्क्स मिल जाएँगे। पहली बात तो आपकी जितनी भी प्रैक्टिकल फाइल जो अभी तक बनाई है उसका प्रेजेंटेशन बढ़िया कर लो, प्रॉपर तरीके से कवर चढ़ा लो, ज्यादा कीलम काटी की जरूरत नहीं है, है ना, ज्यादा कीलम काटी की जरूरत नहीं है, और सिंपल ब्लू और ब्लैक पेन से कर लो। डायग्राम्स पेंसिल से बनाने हैं आप सभी को पता है, लेकिन नीट एंड क्लीन होनी चाहिए भाई। कवर चढ़ा लेना बहुत इंपॉर्टेंट है ना। किसी भी चीज़ आप खाना खाते हो ना, अगर वो सुंदर दिखती है ऊपर से ही तो और ज़्यादा खाने का मन करता है, है ना, तो ऐसे ही उसको बाहर से सुंदर बना लेना। दूसरी बात, दूसरी बात भाई, असाइनमेंट पूरे साल की अगर आपने सबमिशन करें तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी तक भी नहीं करें तो सारे सबमिट कर दो, क्योंकि उनके पास लिस्ट होती है अपने पूरे साल अपने सब असाइनमेंट दिए हैं या नहीं दिए हैं, भाई वो भी दे देना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इन्वेस्टिगेटरी प्रोजेक्ट्स, पूरे साल कुछ कुछ प्रोग्रेस मिलती रहती है ना कि हाँ ये प्रोग्रेस करी है या फिर ये नहीं करी है, तो इन सब चीज़ों पे मार्क्स डिपेंड करते हैं। और दूसरी बात कि सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा मार्क्स कहाँ डिपेंड करेंगे, आपके वाइवा के अंदर।
और वाइवा आपका कैसे क्लियर होगा अगर आपकी लोगों की थ्योरी क्लियर है तो। देखो अपने जितने भी अभी तक टॉपिक पढ़ रहे हो उनका अच्छे से रिवीजन करके जाना, क्योंकि वाइवा में यार वही पूछेंगे। वाइवा में जितना भी आपने बायोलॉजी की एनसीईआरटी की किताब में पढ़ा हुआ है वही सब कुछ पूछने वाले हैं, तो अपने जितनी भी थ्योरीज है उसका रिवीजन करके जाना, ठीक है। प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस बढ़िया तरीके से करना। अगर प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस तुम लोग नहीं भी कर रहे हो तो बातचीत मत करना उस दिन, आराम से शांति से, जो बच्चों की एकदम मासूम वाली शक्ल होती है ना, भोली वाली, उसके साथ खेलना, एकदम भोली सी शक्ल बना के बैठे रहना। और ज्यादा उस दिन शैतानी करने की तो बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, इधर उधर घुस रहे हो क्यों बेफालतू में टीचर की नजर में आना, बिल्कुल नहीं आना। अपनी भोली सी सूरत लेके बैठे रहना तो उसकी नजर में भी अच्छे रहोगे, सब कुछ बढ़िया रहेगा। और दूसरी बात, सेल्फ प्रेजेंटेशन, भाई जिस दिन आपका प्रैक्टिकल हो उस दिन आप लोगों को बढ़िया तरीके से अपनी यूनिफॉर्म जो है प्रेस व्रेस कर लेना, है ना, धुल लेना, शूज पे पॉलिश कर लेना, रिबन विबन तुम चोटियों पे लगाते हो तो लगा लेना, यानी कि अपनी पूरे साल तुमने नहीं किया हो ना कोई नहीं, लेकिन जिस दिन प्रेजेंटेशन होगा, जैसे आप अपनी लोगों की फाइल को सजा रहे हो ना, ऐसे ही खुद को प्रॉपर यूनिफॉर्म में लेके चले जाना, ज्यादा कुछ नहीं, एकदम uniform neat and clean press करके ले जाना, शूज पे पॉलिश करके ले जाना, और बाल ठीक से करना, लड़के भी लड़कियां भी। तो खुद आप कैसे दिख रहे हो इस बातों पे भी बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रखेगा। और देखो अगर आपने बायोलॉजी के अंदर थ्योरी कंप्लीट करी है तो ये वाइवा भी हो जाएगा। और थ्योरी आप लोग कैसे कंप्लीट करोगे? थ्योरी आप लोग हमारे साथ कंप्लीट करोगे, क्योंकि अभी हमारा क्या चल रहा है, अभी हमारा अभी 5 तारीख को संकल्प 2.0 लॉन्च हुआ है, जिसमें आपको पूरी complete team biology, chemistry, physics, English, maths सब कुछ कवर हो रहा है। केवल और केवल कितने में भाई? केवल और केवल 849 में कंप्लीट हो रहा है। तो जो भी इंटरेस्टेड है, जिसकी अभी तक भी तैयारी नहीं हुई है ना, जिसकी अभी तक भी तैयारी नहीं हुई है और मतलब एकदम बूस्ट करना है उसको प्रिपरेशन को, या सोच रहे हो कि अभी भी नहीं करें क्या करें, समझ नहीं आ रहा, बहुत कंफ्यूजन हो भाई, तो तुम लोग भाई इसमें ज्वाइन कर सकते हो। उसमें मैं आपको बायोलॉजी पढ़ाऊंगी, शिप्रा मैम आपको इंग्लिश पढ़ाएंगी, अर्शप्रीत मैम आपको फिजिक्स पढ़ाने वाली हैं, शिखर सर आपको केमिस्ट्री पढ़ाने वाले हैं, अनु मैम आपको मैथ्स पढ़ाने वाली हैं। यानी कि इतने में तो देखो, इतने में तो आपकी बुक्स भी नहीं आती यार, ठीक है। तो ये और आपका इसमें हम लोग फिफ्थ ऑफ, इसमें मैं बता देती हूँ, इस बैच में हम लोग फिफ्थ ऑफ फेब तक, फिफ्थ ऑफ फेब तक आपका कंप्लीट, आपका कंप्लीट एनसीईआरटी का चीजें करवा देंगे। ये सभी के लिए है बैच, जिनका रिवीजन नहीं हुआ है उनके लिए भी, और जिसने अभी तक भी 10 या 20% भी सिलेबस कंप्लीट कर रखा है ये उनके लिए भी बैच है। और इतना ही नहीं, इस पे आपको और ज्यादा छूट मिलेगी, 849 का नहीं पड़ेगा। अगर आप इस पे टॉपर एनरोल करोगे ना, अगर आप लोग इस पे टॉपर कोड लगाओगे तो ये और ज्यादा ऑफ पड़ जाएगा। लगाना कैसे है वो मैं अभी आपको बता देती हूँ। आपको जाना है भाई किस पे, आपको जाना है गूगल पे। गूगल पे जाके आपको यहाँ पे क्या लिखना है, यहाँ पे आपको लिख देना है अड्डा। क्या लिखोगे आप, अड्डा 24/7, अड्डा 24/7 करके आपको इसमें लॉगिन करना है।
एक सेकेंड, अड्डा 24 पे जाना है आपको, ये वाला पेज खुला हुआ दिखाई दे जाएगा। इसमें आपको लॉगिन नहीं करना, आपको ऑल कोर्सेज में जाना है, आपको अपना के ट्वेल्व कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप इसको सेलेक्ट करोगे के ट्वेल्व कैटेगरी को, उसमें आपके पास सीधा क्लास ट्वेल्थ का ऑप्शन खुल जाएगा। इसको ओपन करने के बाद आपको ये ज्वाइन कर लेना है, ये रहा संकल्प बैच 2.0 बैच, इसको ज्वाइन कर लेना है। और ये आप देख रहे हो कि इसमें 849 का प्राइस है, है ना। इसमें आपको क्या करना है, इसमें अभी आपको टॉपर कोड अप्लाई करना है, जो कि आप लोग अपने बोर्ड के एग्जाम में बनने वाले हो। बाय नाउ पे जाके यहाँ पे आप सभी को टॉपर टाइप करना है, T O double P E R, topper आप सभी को टाइप करना है, T O P P E R, and apply कर देना है। जब आप इसको अप्लाई करोगे तो आप देखोगे कि इसका और भी ज्यादा भाई प्राइस कम हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ 829 का पड़ेगा। तो देखो इससे सस्ता तो आप क्या पढ़ोगे। और आपको ऐसा ही नहीं कि हम फिफ्थ और फैब तक आपको सिलेबस कंप्लीट करवा के छोड़ देंगे, नहीं, आपके एंड तक बने रहेंगे, है ना। आपके जब तक बोर्ड का पेपर नहीं हो जाएगा, सारे प्रैक्टिस सेट क्लियर नहीं हो जाएंगे, जैसे कि बायोलॉजी में 14 डेज का गैप है जिनके पास मैथ्स नहीं है, तो उन 14 डेज में हम सारे सैम्पल पेपर्स आप और मिल मिलजुल के करने वाले हैं, ठीक है। और आपको देखो, आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए आपको ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी, आपको सारे डायग्राम्स का एक बार प्रैक्टिस करके चले जाना, आपको प्रॉपर लेबलिंग आनी चाहिए, थ्योरी का एक बार रिवीजन कर लेना सारी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ वो ये है भाई, जब आप अपनी प्रैक्टिकल कॉपी बनाते हो ना, उसमें इंडेक्स अंदर आप कैसा भी लिखो, उल्टा सीधा लिख रखा हो, स्टेप नीचे हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट आपका इंडेक्स सारा कंप्लीट होना चाहिए। अभी भी टीचर से चेक नहीं है तो अपनी टीचर से जाके चेक करवा लेना, इंडेक्स मेंटेन करके ले जाना बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। बस ये सारी मेन मेन चीज़ें हैं जो आपको फॉलो अप कर रहोगे तो आपको 30 आउट ऑफ 30 में से कोई नहीं रोक सकता, टीचर भी आपको खुश होकर दे देगा। बाकी देखो ये कि आप लोगों को मैंने देखा है कुछ जो वो होता है ना प्रैक्टिकल इंचार्ज, या जो प्रैक्टिकल में प्रैक्टिकल लैब के अंदर जो इंचार्ज होते हैं उनके साथ ज़्यादा मस्ती नहीं करनी है भाई, शांति से रहना है। वो भी तुम्हारे टीचर से कंप्लेंट कर देते हैं, बाकी टीचर की नज़रों में नहीं आना है बस, है ना। आराम से मीडियोकर स्टूडेंटों को तो कोई नहीं बने रहो, लेकिन शैतानी नहीं करनी है। 30 में से 30 लेने हैं तो भाई कर लेना, शांत शैतान वाले बच्चे शांत रहना, बाकी सब बढ़िया होगा। तब तक आप बने रहो हमारे साथ, and good bye and take care.